अब हम यहाँ पर प्रश्नावली 1.2 का प्रश्न पहला सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त करना है। पहले में ये 5 प्रश्न हैं, इन्हें हमें अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में व्यक्त करना है। तो अभाज्य संख्याओं से भाग देंगे हम इनमें सभी में 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29 इस प्रकार की ये अभाज्य संख्याएं इनसे भाग देंगे और आरोही क्रम में यानी बढ़ते क्रम में भाग देंगे। और बढ़ते ही क्रम में जब हम नीचे लिखेंगे गुणा करके, जब हम गुणनखंड कर लेंगे फिर नीचे गुणा करेंगे उनका, तो आरोही क्रम में लिखेंगे संख्याओं को और घातों को लिखेंगे। 2 बार गुणा होगा तो 2 की घात चढ़ा देंगे ऊपर, 3 बार गुणा होगा तो 3 की घात चढ़ा देंगे। ये बातें आपको ध्यान रखना है जब अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में व्यक्त करना है। तो यहाँ पर जल्दी से पहला ही प्रश्न सॉल्व करते हैं गुणनखंड विधि से। तो यहाँ पर 140 का गुणनखंड करेंगे। ध्यान दीजिए, अभाज्य संख्याओं से भाग देना है 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29 इस प्रकार। तो यहाँ पर 2 से ही भाग देंगे। तो यहाँ पर 2 7 14 और 0, तो यहाँ बचा 70, 0 है पीछे, फिर 2 से भाग देंगे। और आरोही क्रम में संख्याओं से भाग देना है, पहले 2 का, 2 का ना जाए तो फिर 3 का, फिर 5 का और अभाज्य संख्याओं का। तो यहाँ पर 2 का ही भाग देंगे तो 2 तिया 6, 1 बचा 10 हो गया, 2 5 10 35, 5 आ गया यहाँ पर पीछे, तो यहाँ पर 5 से ही भाग देंगे, 3 से भाग नहीं जाएगा। तो यहाँ पर 5 7 35, अब यहाँ पर 7 आ गया, 7 से भाग देंगे तो यहाँ पर 1 आ गया। तो यहाँ पर अतः 140 के गुणनखंड 2 गुणे 2 गुणे 5 गुणे 7 इस प्रकार आए हुए हैं। तो यहाँ पर हम जो ये डबल 2 बार लिखा हुआ है इसको हम घात के रूप में लिखेंगे। तो यहाँ पर 2 2 बार है तो 2 के ऊपर 2 की घात इस प्रकार लिख सकते हैं, और इंटू में 5 और इंटू में 7। तो ये हमने 140 को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कर दिया है। ये है हमारा पहले का आंसर। अब यहीं पर हम बीच में लाइन खींचेंगे, दूसरा सॉल्व करेंगे। तो गुणनखंड विधि से, तो यहाँ पर सम संख्या है पीछे तो 2 से भाग देंगे, 2 7 14, 1 बचा 16 हो गया, 2 8 16। अब यहाँ पर भी सम संख्या है पीछे, 2 से भाग देंगे, 2 3 6, 1 बचा 18 हो गया, 2 9 18। अब यहाँ पर हम 3 से भाग देंगे, 3 एकम 3, 3 तिरका 9। अब 13 है, 13 से ही कटेगा तो 1। तो यहाँ पर अतः 156 के गुणनखंड इस प्रकार आए, 2 गुणे 2 गुणे 3 गुणे 13। तो जो दो बार है संख्या डबल है, तो इसको हम घात के रूप में इस प्रकार लिख देंगे। 2 है दो बार, तो 2 के ऊपर 2 की घात इंटू 3 और इंटू 13। तो ये हमने 156 को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में ये व्यक्त कर दिया। ये है हमारा दूसरे का आंसर। अब हम यहाँ पर तीसरा देखेंगे। तो यहाँ पर तीसरा गुणनखंड विधि से, तो यहाँ पर इसे गुणनखंड विधि से हल करेंगे तो 2 का तो इसमें भाग जाएगा नहीं, क्योंकि यहाँ पर 5 है, विषम संख्या है पीछे, सम संख्या होती तो 2 का चला जाता। अब यहाँ पर हम 3 का देखेंगे तो 3 का हम इस प्रकार देखते हैं, सभी संख्याओं का टोटल करेंगे। तो यहाँ पर 8 3 11 और 2 13 और 5 18 है, तो 18 में 3 का भाग चला जाएगा। जो इन संख्याओं का टोटल हो और उसमें 3 का भाग चला जाए तो इस संख्या में भी 3 का भाग चला जाएगा। तो टोटल आ रहा है इन सभी का 18 है, 18 में 3 का भाग चला जाता है तो इस पूरी संख्या में भी 3 का भाग चला जाएगा। तो 3 एकम 3, 8 है यहाँ पर, तो 3 दूनी 6, 2 बचा तो 22 हो गया, 3 7 21, 1 बचा 15 हो गया, 3 5 15। अब यहाँ पर देखेंगे हम तो यहाँ पर इन सभी का फिर से टोटल करेंगे तो 1 और 2 3 और 7 10 और 5 15 है, तो 15 में भी 3 का भाग चला जाता है, तो इस संख्या में भी 3 का भाग चला जाएगा। तो 3 चौके 12 है, 7 बचा यहाँ पर, तो 3 दूनी 6, 1 बचा 15, 3 5 15। अब यहाँ पर फिर से हम, क्योंकि यहाँ पर हमें अभाज्य संख्याओं और आरोही क्रम में भाग देना है, पहले 3 का, फिर 5 का, फिर 7 का, फिर 11 का, इस प्रकार। तो यहाँ पर 3 का भाग एक बार और देखते हैं चला जाएगा कि नहीं। तो यहाँ पर इन सभी का टोटल करेंगे, 4 2 6, 6 और 5 11 है, तो 11 में 3 का भाग नहीं जाता है, तो इस संख्या में भी 3 का भाग नहीं जाएगा। अब 5 का देखेंगे तो 5 का चला जाएगा, क्योंकि लास्ट में जिस संख्या में 5 हो उस संख्या में 5 का भाग चला जाता है। तो यहाँ पर 5 का भाग देंगे तो 5 8 40, 2 बचा 25, 55 25, 85 हो गया। अब यहाँ पर फिर से 5 का भाग देखेंगे तो चला जाएगा, क्योंकि यहाँ पर 5 है पीछे, तो यहाँ पर 8 है, 5 एकम 5, 3 बचा तो 35 हो गया, 5 7 35, तो यहाँ पर 17 आ गया। अब हम यहाँ पर 17 का ही भाग देंगे, क्योंकि 17 है अभाज्य संख्या, तो 17 एकम 17। तो यहाँ पर 3825 के गुणनखंड इस प्रकार आ गए, 3 गुणे 3 गुणे 5 गुणे 5 गुणे 17।
तो यहाँ पर मैंने पहले ही शुरुआत में कहा था अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त करने के लिए जिनका दो बार गुणा हो उनको हम घात के रूप में लिखते हैं। तो यहाँ पर इस प्रकार लिख लेंगे, 3 का गुणा 3 में दो बार है, यहाँ पर 3 गुणा में, तो 3 के ऊपर 2 की घात, 5 भी यहाँ पर दो बार है तो 5 के ऊपर 2 की घात इंटू 17। तो ये हमने यहाँ पर 3825 को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कर दिया। ये है हमारा तीसरे का आंसर। अब हम यहाँ पर चौथा सॉल्व करेंगे 5005 गुणनखंड विधि से। तो यहाँ पर पहले 2 का भाग देखेंगे, 2 का भाग नहीं जाएगा क्योंकि विषम संख्या है। 3 का भाग देखेंगे तो टोटल करेंगे 5 और 5 10, 10 में 3 का भाग नहीं जाता है तो इस संख्या में भी 3 का भाग नहीं जाएगा। अब 2 का भाग नहीं गया, 3 का भाग नहीं गया, तो अब हम 5 का भाग देंगे, 5 का भाग चला जाएगा क्योंकि आरोही क्रम में संख्याओं का हमें भाग देना है और अभाज्य संख्याओं का भाग देना है। तो यहाँ पर अब हम 5 का भाग देंगे तो 5 एकम 5, 0 0, फिर 5 एकम 5। अब यहाँ पर 5 से भाग देंगे तो जाएगा नहीं क्योंकि यहाँ पर सबसे पीछे देखेंगे 5 से भाज्य कोई संख्या है नहीं है तो 5 से भाग इसमें नहीं जाएगा। अब हम 7 का भाग देंगे तो 7 का भाग इसमें चला जाएगा। तो यहाँ पर 10 है, 7 एकम 7, 3 बचा 30 हो गया, 7 चौके 28, 2 बचा 21 हो गया, 7 3 21। अब यहाँ पर हम 7 का भाग देखेंगे तो 7 का भाग यहाँ पर अब जाएगा नहीं। अब हम 7 से बड़ी संख्या कौन है अभाज्य, 7 से बड़ी है 11 तो 11 का भाग देखेंगे, 11 का भाग चला जाएगा इसमें, तो 11 एकम 11, 3 बचा 33, 11 3 33, तो 13 आ गया। अब यहाँ पर 13 का भाग 13 में तो एक बार, तो यहाँ पर अतः 5005 के गुणनखंड 5 गुणे 7 गुणे 11 गुणे 13। तो यहाँ पर इसमें कोई भी संख्या दो बार गुणा नहीं है, जैसे 5 का गुणा 5 में इस प्रकार है नहीं यहाँ पर कोई भी संख्या, तो यही है अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में 5005। तो ये है हमारा चौथे का आंसर। अब हम यहाँ पर पाँचवा देखेंगे 7429। तो गुणनखंड विधि से तो यहाँ पर देंगे इसमें भाग 2 का देखेंगे तो 2 का जाएगा नहीं क्योंकि सम संख्या नहीं है। 3 का देखेंगे तो इन सभी का टोटल करेंगे, टोटल में 3 का भाग जाएगा तो इस संख्या में 3 का भाग जाएगा, नहीं तो नहीं जाएगा। तो यहाँ पर 7 4 11, 11 2 13, 13 9 22, 22 में 3 का भाग नहीं जाता है तो यहाँ पर इस संख्या में भी 3 का भाग नहीं जाएगा। 5 का भी नहीं जाएगा क्योंकि यहाँ पर 5 से भाज्य संख्या पीछे है नहीं है। अब यहाँ पर 7 का भाग देखेंगे, आरोही क्रम में बढ़ते जाना है हमें, 2 का देखना है, 3 का, 5 का, 7 का और अभाज्य संख्याएं 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 इस प्रकार की, इनसे भाग देना है। तो यहाँ पर 7 से देखेंगे तो 7 एकम 7, 7 संग 42, 7 से भी नहीं जाएगा। अब देखेंगे यहाँ पर 11 से, तो 11 से भी नहीं जाएगा, 13 से भी नहीं जाएगा। 17 का देखेंगे तो यहाँ पर 17 से भाग चला जाएगा इसमें। तो यहाँ पर 17, 17 चौके 68, 74 है, 17 चौके 68, तो यहाँ बचा 6। यहाँ पर आपको समझ में आ जाएगा 6 बचा, 2 उतार दी तो 62 हो गया। अब यहाँ पर 17 का पहाड़ इस प्रकार पढ़ना है कि 62 से ज़्यादा ना हो, तो 17 3 51, तो यहाँ पर 51 घटा देंगे तो 11 उतार देंगे ये 9, तो 119, 17 सत्ते 119, तो 17 का भाग इसमें देंगे तो 437 आ जाएगा। अब यहाँ पर 17 का भाग देखेंगे तो 17 का भाग नहीं जाएगा इसमें। अब देखेंगे 19 का, तो 19 का भाग यहाँ पर चला जाएगा। तो यहाँ पर 19, 19 दूनी 38, तो यहाँ पर 2, यहाँ पर समझ में आ जाएगा 38, और यहाँ पर है 43, तो 43 में से 38 घट जाएंगे तो यहाँ बचेंगे 5, तो हो जाएगा 57, 19 3 57। रफ में समझाने की आवश्यकता भी नहीं है। अब यहाँ पर 23 में 23 का ही भाग जाएगा, 23 एकम 23। आरोही क्रम में, बढ़ते क्रम में भाग देना है संख्याओं का और अभाज्य संख्याओं का भाग देना है। और फिर नीचे जब गुणनखंड लिखना है तो घातों में लिखना है। यदि डबल है, दो बार गुणा है किसी संख्या का तो, और एक बार है तो लिखने की आवश्यकता है नहीं। तो अतः 7429 के गुणनखंड 17 गुणे 19 गुणे 23, तो ये है हमारा आंसर। 7429 को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में ये हमने व्यक्त कर दिया। इस प्रकार आपको प्रश्नावली 1.2 के प्रश्न पहले को अच्छी तरह से सॉल्व कर लेना है, नोट कर लेना है। परीक्षा की दृष्टि से बहुत अधिक महत्वपूर्ण प्रश्न है। यदि आप कक्षा 10 ncert गणित के अध्याय 2, 3, 4 और 5 की सभी प्रश्नावलियों के सभी प्रश्न क्रम से हल सहित देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करें। वहां पर हमने कक्षा 10 ncert गणित के अध्याय 2 की सभी प्रश्नावलियों, अध्याय 3 की सभी प्रश्नावलियों, अध्याय 4 की सभी प्रश्नावलियों और अध्याय 5 की सभी प्रश्नावलियों के लिंक दिए हैं। तो जाइए डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कीजिए।